लेटेस्ट जानकारी के अनुसार Wagner Group ने belarus की मध्यस्थता में हुए शांति समझौते के तहत Moscow छोड़ने का फैसला किया है। Moscow छोड़ने का निर्णय वैगनर समूह के शहर में सैन्य नेतृत्व के साथ टकराव के बाद आया है। इसके अतिरिक्त वैगनर भाड़े के समूह के सैनिकों ने rostov-on-don शहर छोड़ना शुरू कर दिया है। वैगनर समूह के Moscow छोड़ने के कारणों के बारे में विशिष्ट विवरण प्रदान नहीं किया गया है। हालांकि ऐसा प्रतीत होता है कि प्रस्थान समूह और Moscow में सैन्य नेतृत्व के बीच संघर्ष से जुड़ा हुआ है। शांति समझौते में belarus की भागीदारी से पता चलता है कि राजनयिक प्रयासों ने इस निर्णय में भूमिका निभाई होगी। यह भी संभव है कि वैगनर समूह यूक्रेन में युद्ध जैसे अन्य अभियानों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए Moscow छोड़ रहा है। यह समूह यूक्रेन में लड़ाई में भारी रूप से शामिल रहा है और यह संभव है कि उन्हें संघर्ष के अन्य क्षेत्रों में फिर से तैनात किया जा रहा है। अंततः Wagner Group के Moscow छोड़ने के कारण अभी भी स्पष्ट नहीं है। हालांकि प्रस्थान एक महत्वपूर्ण विकास है और इसका समूह के भविष्य और यूक्रेन में युद्ध पर प्रभाव पड़ने की संभावना है। मैं खबरों पर नजर रखूंगा और अगर मुझे Wagner Group के Moscow से प्रस्थान के कारणों के बारे में कोई और जानकारी मिलेगी तो आपको बताऊंगा।